हेलो फ्रेंड्स मैं केल मलहत्रा एक बार फिर स्वागत आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल केल एम कीबोर्ड प्रेक्टिस पर आज कला कार फिल्म के लिए किशोर कुमार जी का गया हुआ गाना नीले नीले अंबर पर आज इस गाने को करते हैं ये गाना बड़ा यूनीक गाना लगता है मेरे को क्योंकि इसमें एक तो इसके जो लिरिक्स हैं बहुत छोटे-छोटे सेंटेंसेज में हैं और इसमें जो नोट्स हैं सारे शुध लग रहे हैं एक नी कॉमल है सरफ बाकि सारे शुध हैं और इसके स इसमें एक बात यह है कि इसके अंदर पैटर्न बड़ा पिक्यूलियर बनता है अभी जब शुरू करेंगे तो आपको दताएंगे तो उसमें क्या है कि बड़ा आसाम हो जाता है नए सीखने वालों के लिए बजाना तो और फिर इसमें रैपटिशन बहुत है बस थोड़ा से नोट सी करने हैं तो फिर लाइने रिपीट होती रहती है तो चलिए इस बैक ग्राउंड के साथ शुरू करता हूं तो गाना नीले नीले अंबर पर चांद जब आए अब इसमें क्या है जैसे ये रे से शुरू हो रहा है पहली लाइन ये तीन नोट से अब आपने तीन नो नीले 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 अंबर पर नीले नीले अंबर पर तो नीले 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 और ये जो दो बच गए अंबर पर न रेमा धामा रेमा धामा पापागा तो इसमें हो जाएगा नीले नीले अंबर पर ले निले अंबर पर चांद जब चांद जब आए तो चांद जब पैट Ogden अबी शा से किया तो सागा पा तो यह जाएगा चांद जब चांद जब आए आए तो इसमें क्या हो जाएगा सागा पा घर सागा पागा मा मारे तो निले निले अंबर पर चांद ज़ल आए उसके और फिर जो अगली लाइन है प्यार बरसाए हमको तरसाए यह सेम नोड़ Means प्यार बरसाए हमको तरसाए तो हो गया सिंपल दो लाइने की और बाकी दो लाइने रिपीट हो गई उसके बाद मुखड़े में जो अगली चार लाइने हैं वो है ऐसा रे रे ऐसा कोई माधा हैं वो ही तीन नोट्स ये देखें जो आपने दबाएं पहले दबाएं वो ही है रे रे माधा ऐसा कोई साथी हो रे रे माधा रे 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 ऐसा कोई साथी हो ऐसा कोई प्रेमी जहां से आएगा वो ही दो नोट्स हैं माधा ऐसा कोई कोई में आब इसके बार रेशा आएगा तो ऐसा कोई प्रेमी हो प्यास दिल की बुझा जाए उसमें भी यही है प्यास दिल की प्यास माधा प्यास दिल की रेशा नी प्यास दिल की बुझा जाए नीनी सा भुझा जा ए नीनी सा नी धा अब इसके बाद जो है फिर वो ही नीले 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 अंबर पर वही जो पहली चार लाईने थी वो फिर रिपीट होंगी और लिरिक्स भी वो ही है नोट्स भी वो ही है तो उसके बाद ये जो है मुख्रा इसका पूरा हो जाता है अब जाता है इसका अंत्रा अंत्रे में है रे से होगा ये तार्सक्त के रे से तो यहां हो पहले शुरूब हो उंचे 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 परबत जब चूंते हैं उंचे उंचे हो उंचे उंचे परबत रे रे सा रे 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 उंचे उंचे परबर जब चूंते हैं अंबर को नीसा साथ उंचे उंचे रेरे साथ उंचे रेरे साथ परबर रेरे रे जब चूंते हैं रेगारे साथ अंबर को प्यासा प्यासा उसी लाइन पर यह है प्यासा प्यासा अंबर प्यासा निनी धा नीनी अंबर जब चूमता है सादर को जब नीनी चूम रेता है नी सा सा नी सा जब चूमता है सादर को अब जो है इसके बाद प्यार से कसने को बाहों में बसने को यह जो लिरिक्स हैं यह बजेंगे जो पहली चार लाइने नीने अंबर जो बोल है गाने के उसी उसी पर बजेंगे नोट्स में कोई फरक नहीं है तो मतलब यह है कि अंतरे की पहली चार लाइने जो हैं वो यहां से बज रही है लेकिन बाद वाली चार फिर वो ही है वो नीले नीले अंबर वाला ही बज़ेगा प्यार में कसने को प्यार से कसने को बाहूं में बसने को फिर वो ही दिल मेरा लल चाए अब इतना करने के बाद ऐसा कोई साथी हो वो मुखड़े की अगली जो चार लाइने होती है ऐसा कोई साथी हो ऐसा कोई प्रेमी हो प्यास दिल की बुढ़ाए फिर वो ही नीले नीले अंबर वाला चांड दे लाइ वो सेम हो जाता है तो बस इतना ही है इसके बाद जो अगला उंतरा है वो सेम नोट्स पर बजेगा तो उमीद करता हूं कि ये कोई खास इसमें कोई मुश्किल फील नहीं होगी किसी को भी और अच्छे से बजा पाएंगे तो प्रैक्टिस करिए और फिर मिलते हैं अगले गाने में अगले वीडियो में थैंक यू सो मच सी यू